Dickie Bird की जिंदगी दिलचस्प वाकयात से भरी पड़ी है, जिसमें असूल पसंदी, शफाफियत, वक्त की पाबंदी और हंसी मजाक भी शामिल है। मुश्किल से मुश्किल सूरत हाल में दुरुस्त फैसले करने की सलाहियत ने उन्हें दूसरों से मुमताज बनाया। वो ग्राउंड में सरकश खिलाड़ियों को काबू करने के फन से भी आशना थे। उनका पूरा नाम हार्वर्ड डेनिस बर्ड था। वो 19 अप्रैल 1933 को यॉर्कशायर के इलाके बांसले के एक गरीब घराने में पैदा हुए। उन्होंने अपने वालिद को सारी जिंदगी कोयले की कान में सख्त मेहनत करते हुए देखा। वो पढ़ाई में ज्यादा अच्छे नहीं थे और प्राइमरी एजुकेशन के आखिरी साल में वो फेल हो गए थे। 1948 में उन्होंने मॉडर्न स्कूल छोड़ दिया, जिसके बाद वो कुछ अरसे कान कनी करते रहे। Dickie Bird की फुटबॉल में भी गहरी दिलचस्पी थी, ताहम घुटने की इंजरी के बाइस वो प्रोफेशनल फुटबॉलर नहीं बन सके। उनके वालिद ने उन्हें नसीहत की थी कि अगर तुम कामयाब स्पोर्ट्समैन बनना चाहते हो तो सिगरेट नोशी, शराब और नाइट क्लब की खुराफात से दूर रहना। 1948 में 15 साला Dickie Bird ने स्कूल से एक दिन भागकर जिंदगी में पहली बार इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान होने वाला टेस्ट मैच देखा था। ताहम इस वाकये के ठीक 25 साल बाद वो खुद न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के माबैन टेस्ट मैच में एम्पायरिंग कर रहे थे। Dickie Bird ने 66 टेस्ट और 69 वनडे मैचों में फराइज निभाए। वो फर्स्ट क्लास cricket में बतौर बैट्समैन यॉर्कशायर और लेस्टरशायर की नुमाइंदगी करते रहे। इस दौरान उन्होंने 2 सेंचुरियां और 14 निस्फ सेंचुरियां भी स्कोर की, लेकिन इंजरी मसाइल के बाइस सिर्फ 31 साल की उम्र में उनके फर्स्ट क्लास कैरियर का खात्मा हो गया। बाद इंग्लैंड के साबिक फास्ट बॉलर जेम्स वॉर ने उन्हें मशवरा दिया कि वो एम्पायरिंग के शोबे में आ जाएं। ये सुनकर Dickie Bird हंस पड़े और कहने लगे कि मैं और एम्पायरिंग, आप यकीनन मजाक कर रहे हैं। Dickie Bird के दोस्तों ने उनसे कहा कि ये आइडिया बुरा नहीं है, जिस पर Dickie Bird ने भी संजीदगी से एम्पायरिंग में आने के बारे में सोचना शुरू कर दिया मगर जब ये बात उन्होंने अस्पताल में ज़ेरे इलाज अपने वालिद को बताई तो वो सख्त नाराज हो गए। अगले दिन Dickie Bird को इतला मिली कि उनके वालिद का इंतकाल हो गया है। Dickie Bird को इस बात का शदीद अफसोस रहा कि टेस्ट umpire बनने के बाद वो अपने वालिद के लिए बहुत कुछ कर सकते थे, लेकिन कुदरत ने उन्हें मौका नहीं दिया। Dickie Bird ने 1970 में फर्स्ट क्लास अंपायरिंग का आगाज किया और वहीं से उनकी जात से वाबस्ता दिलचस्प वाकयात भी शुरू हो गए, जिनमें उनकी वक्त से पहले वेन्यू पर पहुंचने की आदत नुमायां थी। उनका बाहैसियत umpire दूसरा मैच सरे और यॉर्कशायर के दरमियान ओवल ग्राउंड में था, जिसमें फराइज निभाने के लिए वो मैच शुरू होने से 5 घंटे कबल सुबह 6 बजे ग्राउंड पहुंच गए थे। Dickie Bird अपने अव्वलीन टेस्ट में अंपायरिंग के लिए भी जब हेडिंगले ग्राउंड पहुंचे तो मरकजी गेट बंद था और उस वक्त सुबह के 7:30 बज रहे थे। दोस्तों, Dickie Bird ने सारी जिंदगी शादी नहीं की, मगर वो जब 19 साल के थे तो उस वक्त उनकी कई गर्लफ्रेंड्स भी मौजूद थीं, लेकिन ये सिलसिला भी चंद माह तक जारी रहा। एक मर्तबा वो कोचिंग के सिलसिले में जोहानिसबर्ग गए तो यूनिवर्सिटी की तलबा से उन्हें मोहब्बत हो गई, मगर बाज़ मसाइल के बाइस दोनों शादी ना कर सके। Dickie Bird ने अपनी किताब में ये एतराफ किया था कि उन्हें जिंदगी में सिर्फ इस बात का अफसोस है कि वो अपनी फैमिली नहीं बना सके। अगर उनका बेटा होता तो वो उसे cricket खेलता हुआ देखकर बहुत खुश होते। Dickie Bird को ये मुनफरिद एजाज भी हासिल है कि वो मलका बरतानिया से मुख्तलिफ मौक़ों पर 27 मरतबा मुलाकात कर चुके हैं। ये बात भी दिलचस्पी से खाली नहीं है कि जब Dickie Bird को शाही एजाज दिया जा रहा था तो वो तकरीब से 4 घंटे कबल बकिंघम पैलेस पहुंच गए थे। दोस्तों, Dickie Bird बढ़ती हुई उम्र की वजह से अंपायरिंग के शोबे से अलग हो चुके हैं, मगर जब भी cricket की बात की जाएगी तो उनका नाम नुमाया नजर आएगा।
आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए और फेसबुक पेज को लाइक करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि आने वाली हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके।